हेलो एवरीवन, आज डेट है थर्टीन ऑफ मार्च 2023 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है, आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि रामगढ़ विस्तारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था पारासल आइलैंड्स को लेकर के, तो पारासल आइलैंड्स जो है वो साउथ चाइना सी में लोकेटेड है और साउथ चाइना सी रीजन जो है वो एक डिस्प्यूटेड रीजन है। यहाँ पर अगर हम डिस्कस करें तो अलग-अलग लाइन जो है वो आपको शो हो रही होंगी। तो रीजनल एरिया में जो भी कंट्रीज हैं जैसे कि China, Philippines, Brunei, Malaysia, Vietnam, वो यहाँ पर इस रीजन को लेकर के, साउथ चाइना सी को लेकर के अपना अपना क्लेम करते हैं। जैसे कि सबसे पहले अगर हम डिस्कस करें तो ये नाइन डैश लाइन, ये जो रेड लाइन आपको शो हो रही है इसको बोलते हैं नाइन डैश लाइन। और इस लाइन के अंदर वाला जो पार्ट है साउथ चाइना सी का, उसको चाइना क्लेम करता है कि ये रीजन मेरे अंडर आता है। मतलब पारासल आइलैंड और स्प्रेटले आइलैंड जो है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट आइलैंड है साउथ चाइना सी में, उनको चाइना क्लेम करता है कि ये मेरे पार्ट है। इसके अलावा अगर हम ये ब्लू लाइन आप देखोगे तो इसको लेकर के इस रीजन, इस लाइन के अंदर वाला जो पार्ट है उसको फिलीपींस क्लेम करता है कि ये रीजन मेरे अंडर आता है। यहाँ पर ये जो ब्लू लाइन आपको शो हो रही है ये जो है वो ब्रुनेई क्लेम करता है। यहाँ पर ये जो ग्रीन लाइन आपको शो हो रही है इस रीजन को लेकर के मलेशिया क्लेम करता है। और वियतनाम की जो लाइन है वो यहाँ पर ये रेड लाइन जो है, लाइट रेड लाइन जो है ये आपको शो हो रही होगी और इसको वियतनाम लेकर, वियतनाम क्लेम करता है कि ये रीजन मेरे अंडर आता है। अब देखो ये डिस्प्यूटेड रीजन है, क्यों हर कंट्री जो है इसके ऊपर अपना डोमिनेंस बनाना चाहता है। बात अगर हम करें तो पूरे वर्ल्ड, वर्ल्ड, अ, पूरे वर्ल्ड में जितनी भी मैरीटाइम शिपिंग होती है उसका वन थर्ड पार्ट जो है वो यहाँ से होता है। इसलिए इस एरिया के ऊपर जिस भी कंट्री का डोमिनेंस रहेगा वो पूरे वर्ल्ड में अपना डोमिनेंस एस्टेब्लिश कर पाएगा। साथ ही साथ में अगर हम बात करें तो बहुत सारे नेचुरल रिसोर्सेज को लेकर के भी यहाँ पर क्लेम किया जाता है कि सी बेड लेवल पर बहुत सारा ऑयल एंड नेचुरल गैस यहाँ पर प्रेजेंट है। तो जो भी कंट्री यहाँ पर डोमिनेंस अपना एस्टेब्लिश कर पाएगा वो सारे के सारे नेचुरल रिसोर्सेज जो है वो उसके अंडर आएंगे। तो यही एक बेसिक रीजन है जिसकी वजह से यहाँ पर क्लैश जो है वो देखने को मिलता है।
तो पारासेल आइलैंड जो है वो न्यूज़ में क्यों बना हुआ था? क्योंकि एक यूएस का डिस्ट्रॉयर जो है वो इसके पास से गुजरा, इस आइलैंड्स के पास से। फिर चाइना ने जो है वो यहाँ पर स्टेटमेंट दिया कि ये एरिया जो है, ये आइलैंड जो है वो हमारे अंडर आता है। तो यहाँ पर अगर आप इसके पास से, इस एरिया के पास से अगर आप, आपका जो डिस्ट्रॉयर है वो पास हो रहा है तो आपको पहले हमसे क्या लेनी होगी, अनुमति लेनी होगी, परमिशन लेनी होगी। हमारे जो भी लॉज हैं उन सबको आपको फॉलो करते हुए ये प्रोसीजर करना चाहिए। ओके, तो इसकी वजह से ये जो आइलैंड्स हैं वो न्यूज़ में बने हुए थे। तो इनकी लोकेशन को हमने डिस्कस कर लिया और क्या बेसिक रीजन है यहाँ पर डिस्प्यूट को लेकर के उसके बारे में हमने डिस्कस किया। इंपॉर्टेंट बात ये है कि अभी जो भी हम लोकेशन डिस्कस कर रहे हैं, places in news daily discuss कर रहे हैं हम इस वीडियो में, the Hindu डिस्कशन में, ये 2023 में जो भी स्टूडेंट्स प्रीलिम्स का एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और 2024 में जो स्टूडेंट्स देंगे उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनका आंसर जो है वो देने की कोशिश करो। प्रेजेंट टाइम में वो क्यों न्यूज़ में था वो भी बात आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि लास्ट ईयर अगर आपने यूपीएससी प्रीलिम्स का एग्जाम देखा होगा, पेपर देखा होगा, तो आपने देखा होगा कि बहुत सारी जो इम्पोर्टेंट ज्योग्राफिकल लोकेशन थी वो कौन से कंट्री जो है वो किसकी वजह से न्यूज़ में रहे थे, ये क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था मैच द फॉलोइंग में। तो आपको क्लियरली पता होना चाहिए कि कोई रीजन न्यूज़ में है तो वो किस वजह से न्यूज़ में बना हुआ है। ओके, तो ये हमने डिस्कस कर लिया है। तो ये जो डेली लाइफ में हम क्वेश्चन पूछते हैं ना, इसका आंसर आप दी, दीजिए कमेंट बॉक्स में, और जो भी इसको लेकर के जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसको आप शेयर कर सकते हो। साथ ही साथ में जो अदर स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा और आपकी जो प्रिपरेशन है उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। The Hindu को अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है the Hindu के फ्रंट पेज पर, और यहाँ पर देखो इंदौर में जो है वो एवरी ईयर आफ्टर होली, आप सभी को पता है कि होली जो है वो फेस्टिवल ऑफ कलर्स है, तो यहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है मध्य प्रदेश के इंदौर में रंग पंचमी वाले दिन, जिसको बोलते हैं गैर। और इसके अलावा ये जो फाग यात्रा जो है इसको बोलते हैं। अब यहाँ पर जो है वो कोशिश की गई इंदौर में कि जो भी ये कलरफुल फेस्टिवल है इसको अच्छे से सेलिब्रेट किया जाए। साथ ही साथ में यहाँ का जो एडमिनिस्ट्रेशन है उन्होंने फोकस किया कि UNESCO representative list of intangible culture heritage of humanity में इस फेस्टिवल को हम शामिल करवा सके। ओके, तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो गैर गैर जो है वो कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है और इस लिस्ट में अगर ये फेस्टिवल शामिल हो जाता है तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है वो सेम सेक्स मैरिज को लेकर के है।
देखो, सुप्रीम कोर्ट में कुछ पिटीशन डाली गई और सुप्रीम कोर्ट में जो पिटिशनर्स हैं उन्होंने ये बात रखी कि जो हमारा स्पेशल मैरिज एक्ट है 1954, जिसके अंडर हम कवर करते हैं अगर कोई इंटरकास्ट मैरिज होती है या फिर इंटर रिलीजन मैरिज होती है, वो ये इस तरीके की जो मैरिजेस होती है ना, वो जो भी, अ, रिलीजन का पर्सनल लॉ है उसके अंडर जो है उसको कवर नहीं किया जाता है, तो उसके लिए बनाया गया फिर स्पेशल मैरिज एक्ट। ओके, तो यहाँ पर सेम सेक्स मैरिज करने वाले जो पर्सन हैं उन्होंने बोला कि इस तरीके की जो मैरिजेज है उनको भी स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 के अंडर जो है कवर किया जाए। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो क्वेश्चन पूछा था अटर्नी जनरल और हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट से। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहाँ अपना एफिडेविट्स, अ, एक तरीके से रजिस्टर करवाया है और उसमें उन्होंने बात रखी है कि मैरिज जो होता है वो एक तरीके बायोलॉजिकल मैन एंड वीमेन के बीच में होती है। ओके, और उसमें हमारी बहुत सारी कल्चर, बहुत सारी कस्टम्स, ट्रेडिशन, ये सब कुछ फॉलो किया जाता है। तो अगर सेम सेक्स यूनियन को हम अगर एक तरीके से इस तरीके से एस्टेब्लिश करते हैं तो इसकी वजह से जो भी हमारे सोसाइटल वैल्यूज़ हैं वो हिट होंगे। यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला कि देखो अभी तक सेम सेक्स मैरिज जो है उसको आपने क्या कर दिया है, जुडिशरी जो है उन्होंने डीक्रिमिनलाइज किया है, अभी एस्टेब्लिश नहीं हुई है सेम सेक्स मैरिज जो है। ओके, 2018 का जो जजमेंट है नवतेज सिंह जौहर केस जो हुआ था, इसमें लेजिटिमाइज कर दिया गया है, डिक्रिमिनलाइज कर दिया गया है, लेकिन ये जो कंडक्ट है इसको अभी लेजिटिमाइज नहीं किया गया है। लॉ बनाने का जो काम है वो लेजिस्लेचर का है, जुडिशरी का नहीं है। जुडिशरी किसी चीज़ को रिव्यू कर सकती है। तो इसको लेकर के स्पेशल फोकस करते हुए सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ काम करे, कुछ लॉ बना करके लेकर के आई, तभी जा करके इसको एस्टेब्लिश किया जा सकता है। ओके, तो देखो यहाँ पर जो भी रिलीजन, जो भी कास्ट है, उनके पर्सनल लॉज के बेसिस पर जो है इनको ट्रीट नहीं किया जा सकता। और अभी भी हमारे इंडिया में जो है वो मैरिज, डाइवोर्स, इन सबको जो है वो पर्सनल लॉ जो होते हैं इनके बेसिस पर ट्रीट किया जाता है। लेकिन हमारे इंडिया में टाइम टू टाइम डिमांड उठी है कि आर्टिकल 44 जो है यूनिफॉर्म सिविल कोड वो एप्लीकेबल हो और सभी रिलीजन, सभी कास्ट के लिए एक रूल जो है मैरिज को लेकर के, डाइवोर्स को लेकर के सिमिलर रूल जो है वो सबके लिए होना चाहिए। तो इसको लेकर के जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोल दिया है कि अभी आप इसको एक तरीके से इंटीग्रल पार्ट के रूप में एस्टेब्लिश नहीं कर सकते हैं सेम सेक्स मैरिज को। लेकिन पिटिशनर्स का ये बोलना है, पिटिशनर्स जो है उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट बात बोली। पिटिशनर्स ने बोला कि एक तरीके से हमारे जो फंडामेंटल राइट्स जो है या फिर L G B T Q couples के लिए, उनकी डिग्निटी के लिए जो आपने काम किया था, उनको रिकॉग्निशन इस तरीके से तो नहीं मिल पाएगी। ओके, तो यहाँ पर एक बात ये भी बोली गई सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कि होमोसेक्सुअलिटी को अभी डिक्रिमिनलाइज किया गया है, लेकिन सेम सेक्स मैरिज को अभी एक्सेप्ट नहीं किया गया है। हमारे fundamental right of to life and dignity under article 21 of the constitution. Okay, और इसके अलावा ये भी बोला गया है कि heterosexual marriage was the norm throughout history and is foundation to both the existence and constituents of the state. Okay, तो होमोसेक्सुअल जो मैरिज है उसको अभी एक्सेप्टेंस नहीं किया गया है, आर्टिकल 21 के बेसिस पर इसको ड्राइव नहीं किया गया है। तो अभी जाकर के इसको लेजिस्लेशन का जो काम है वो सेंट्रल गवर्नमेंट करे, तब जाकर के इसका जो भी एस्टेब्लिशमेंट है वो होना चाहिए। लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसको एक तरीके से जो भी उन्होंने अपना एफिडेविट जो यहाँ पर रजिस्टर करवाया उसमें एक तरीके से नेग्लिजेंस वाला जो उनका रवैया है वो देखने को यहाँ पर मिला। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है रीजनल पेज पर, और यहाँ पर देखो हमने पहले भी डिस्कस किया है कि जो स्ट्रे डॉग है इनकी वजह से इशू जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। तो दिल्ली में दो सिबलिंग्स जो हैं उनकी डेथ हो गई लास्ट थ्री डेज में, और स्ट्रे डॉग जो है उन्होंने अटैक किया। हमने ये डिस्कस किया था अभी एक आर्टिकल और इसमें बताया गया था कि 2030 तक इंडिया ने डिसाइड किया है कि हम रेबीज़ जो डिजीज है उसको हम एलिमिनेट कर देंगे, लेकिन रेबीज़ डिजीज़ को हम एलिमिनेट तब तक नहीं कर पाएंगे जब तक जो स्ट्रे डॉग्स हैं उनकी पॉपुलेशन को हम कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। ओके, वैक्सीनेशन प्रोसीजर जो है वो इम्प्लीमेंट नहीं हो पाता है, क्योंकि अगर हमने रेबीज़ डिजीज़ को एलिमिनेशन का प्रोसीजर एस्टेब्लिश अगर हम करना है, उसको एलिमिनेट करना है, तो पहले हमें स्ट्रे डॉग जो है उनको ट्रीट करना होगा, तभी जाकर के प्रॉब्लम जो है वो सॉल्यूशन उसका हो पाएगा। ओके, और जो कल हमने डिस्कस किया था sickle cell anaemia anaemia disease को एलिमिनेट करने का जो टारगेट है वो हमने रखा है 2047 तक। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट जो भी डिजीज़ हैं इनको लेकर के जो बेसिक गाइडलाइंस हमारी गवर्नमेंट ने दी है वो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है टेक्स्ट पेज पर, और यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। देखो राजस्थान स्टेट जो है वो राइट टू हेल्थ बिल लाने की कोशिश कर रहा है। मतलब प्राइवेट इंस्टीट्यूशन हो, प्राइवेट हॉस्पिटल हो, गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो, वहाँ पर जो भी पॉपुलेशन है राजस्थान की उनको फ्री सर्विस जो है वो हेल्थ सेक्टर में मिले। लेकिन जो डॉक्टर हैं जिन्होंने प्राइवेट इंस्टीट्यूशन अपने ओपन कर रखे हैं उन्होंने इस चीज़ को लेकर के अपोज किया कि ये नहीं होना चाहिए। अब ये जो बिल है इसमें अलग-अलग क्लोज में अलग-अलग बात बोली गई है कि जो पॉपुलेशन है उनके पास में कितना क्या-क्या राइट्स है, ये सारी बातें यहाँ पर बताई गई हैं। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि क्या हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो राइट टू हेल्थ को गारंटी करता है। तो अगर हम बात करें तो देखो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो क्लियरली तो बात नहीं करता राइट टू हेल्थ को, मतलब क्लियरली स्पष्ट रूप से नहीं डिफाइन करता है कि राइट टू हेल्थ जो है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है। लेकिन राइट टू हेल्थ के बारे में अगर हम अदर इंपॉर्टेंट जो हमारे आर्टिकल्स हैं उनसे अगर हम ड्राइव करें तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 21 जो है वो गारंटी करता है right to life and liberty, तो इससे ड्राइव होता है राइट टू हेल्थ भी। साथ ही साथ में यहाँ पर देखो, इससे पहले भी कोर्ट जो है उन्होंने भी इस चीज़ को हाईलाइट किया है कि स्टेट की ये जिम्मेदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो जो भी हमारे सिटीजन्स हैं उनकी हेल्थ को प्रमोट करने का काम करे। हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न की अगर हम बात करें तो आर्टिकल 38 मतलब डीपीएसपी में जो आर्टिकल है वो बात बोलता है promoting the welfare of people, and article 47 बोलता है कि government to meet the nutrition and health requirement of the population. तो इसके बेसिस पर ये राइट टू हेल्थ जो बिल जो है वो लाया जा सकता है। अब प्राइवेट सेक्टर वाले जो पर्सन है वो इसलिए इसका अपोज कर रहे हैं कि इसकी वजह से जो भी उन्होंने हॉस्पिटल्स, जो भी उन्होंने कंस्ट्रक्शन किया है उसकी वजह से उनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान देखने को मिल सकता है। तो देखो हेल्थ जो है वो फ्री सर्विस सबको दी जानी चाहिए और इसको जो है वो एक मनी अर्निंग का एक सोर्सेज जो है वो बनाई जाने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर एप्लीकेबल होता है और राजस्थान गवर्नमेंट ने तो देखो इसको राइट टू हेल्थ बिल को लेकर के अर्ज किया है सेंट्रल गवर्नमेंट से कि पूरे इंडिया में ये जो राइट टू हेल्थ है वो एप्लीकेबल हो। नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है वो ईएसजी रेगुलेशन को लेकर के है। ईएसजी रेगुलेशन मतलब आप इस तरीके से समझिए कि एनवायरमेंटल, सोशल एंड गवर्नेंस। मान लो कोई कंपनी जो है वो इंडिया में ओपन होती है तो उसके कुछ स्टैंडर्ड जो हैं वो फिक्स किए जाए एनवायरमेंटल, सोशल एंड गवर्नेंस को लेकर के। पहले क्या होता था, 2013 में कंपनी एक्ट आया और उसमें डिसीजन लिया गया सी एस आर रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेकर के, ओके, कंपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की इसमें कुछ डिसाइड भी किया गया था, कुछ टारगेट डिसाइड किए गए थे कि मान लो कोई कंपनी जो है उसकी अर्निंग अगर हम ईयरली बेसिस पर डिस्कस करें तो 500 करोड़ का नेटवर्थ उस कंपनी का है और मिनिमम टर्नओवर जो है वो 1000 करोड़ का है, मतलब 120 मिलियन डॉलर का, और नेट प्रॉफिट जो है वो 5 करोड़ का है, ओके। तो वो हर साल जो है अपने प्रॉफिट का 2% जो है, और ऐसा प्रोसीजर लास्ट थ्री ईयर से चल रहा हो उस कंपनी में, उसका 2% जो है वो सोसाइटी के अपग्रेडेशन के लिए काम करेगा, ओके। तो सी एस आर जो है ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जो डिसाइड की गई थी 2013 में, फिर इसमें अमेंड किया गया। इसमें कंपनीज क्या करती थी कि जो भी सोसाइटी के लिए जैसे ड्रिंकिंग वाटर अवेलेबल करवा दिया, सैनिटेशन के लिए काम करवा दिया, हेल्थ सेक्टर में काम कर दिया, लेकिन इसमें कुछ अमेंड किए गए और उसमें डिसाइड किया गया कि अगर आसपास वाले रीजन में, उस कंपनी के आसपास वाले रीजन में कोई हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंट साइट है तो उसको प्रमोट करने के लिए, सेफ ड्रिंकिंग वाटर को प्रमोट करने के लिए भी ये कंपनी जो है वो काम करेंगी। तो अभी क्या होता है हमारे इंडिया में अगर कोई कंपनी काम कर रही है तो एनवायरनमेंट को लेकर के बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन हैं, ओके। तो अभी ये डिसीजन लिया जा रहा है कि एक ऐसी जो है डायरेक्टिव्स बनाए जाएं, उसके बेसिस पर ही जो कंपनी है उसके सारे रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो डिसाइड हो सकें। तो देखो इस तरीके का प्रोसीजर ना सिर्फ इंडिया में, अदर अदर जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पर भी एप्लीकेबल किया जा रहा है, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में एनवायरनमेंट जो है वो एक मेजर इशू है और इसको प्रोटेक्ट करने के लिए हमें ज़रूरत है। तो ये सारे फोकस जो हैं वो इंडिया में भी किए जा रहे हैं।
कि कंपनी जो है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी एनवायरनमेंट को लेकर के डिसाइड किया जाए। एनवायरनमेंट में मतलब आप ये मानिए ईएसजी, ये तीन रेगुलेशन डिसाइड किए ना कि कंपनी से आउटपुट कितना निकल रहा है, कंपनी से एनवायरनमेंट कितना इफेक्ट हो रहा है, उन सबको जो है वो ध्यान में रखा जा सके। ओके, और दूसरा सोशल सोसाइटी गवर्नेंस जो है उसके लेवल पर भी, मतलब कंपनी जो है वो अपने इंटरनल लेवल पर, आउटर लेवल पर भी काम करने की कोशिश करे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है यहाँ पर, एक सेकेंड, हाँ तो देखो यहाँ पर इंडिया और ऑस्ट्रेलिया जो है वो अपने अपने लेवल पर फोकस कर रहे हैं। जैसे एजुकेशन सेक्टर पर उन्होंने फोकस किया, साथ ही साथ में उन्होंने फोकस किया कि दोनों कंट्री जो है वो अपने रिलेशन को और कैसे बेहतरीन तरीके से एस्टेब्लिश कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है, आईएनएस सह्याद्री जो है वो फ्रांस के साथ में, फ्रांस की जो नेवी है उसके साथ में जो भी हमारी एक्सरसाइज कंडक्ट होगी उस मैरीटाइम एक्सरसाइज को जो है वो एक तरीके से क्या करेगा, उसमें पार्टिसिपेट करेगा। ओके, तो यहाँ पर जो एक्सरसाइज है देखो, French navy deployed Mistral class amphibious assault ship F S Dixmude and जो भी उनकी यहाँ पर जो भी उनकी इम्पोर्टेंट वेपन्स है, इम्पोर्टेंट जो भी उनकी uh, जैसे कि हमारे यहाँ पर आईएनएस सह्याद्री जो है वो यहाँ पर पार्टिसिपेट करेगी और दूसरा उनकी तरफ से जो भी उनकी इंपॉर्टेंट वॉरशिप है वो भी यहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगी। तो एक्सरसाइज का क्या नेम है इंडिया और फ्रांस के बीच में, ये आप कमेंट बॉक्स में बताओगे। नेक्स्ट यहाँ पर जी ट्वेंटी लेवल पर हमारा जो ब्लू इकोनॉमी है, मतलब उन सब के ऊपर फोकस करने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का हम कितना यूज कर सकते हैं, इसके लिए यहाँ पर डिस्कस किया गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ देखिए, हम्म, तो देखो हमारी जो मिनिस्ट्री है उन्होंने गाइडलाइन रिलीज की है और union housing and urban affairs ministry उन्होंने एक डायरेक्टिव जो है वो भेजा है कि जल्दी सारे स्टेट जो है उसको एप्लीकेबल करें कि अब जो भी सोसाइटी हाउसिंग सोसाइटी बनेंगी, जो भी कमर्शियल कॉम्प्लेक्सेज हमारी कंट्री में बनेंगे, वो नेट जीरो वेस्ट के ऊपर काम करेंगे। मतलब वेस्टेज जो है वो यहाँ पर क्या होगा, एक तरीके से हम उसको नेट जीरो वेस्ट का मतलब होगा reduce, reduce, reuse and recovering. Okay, मतलब वेस्टेज का जनरेशन जो है उसको कम करना पड़ेगा, जो वेस्टेज जनरेट हुआ है उसको हम रीयूज करेंगे और जो भी वेस्टेज हुआ है उसको हम रिकवर करेंगे ताकि एप्लीकेबल जो है उसको दोबारा से यूजफुल तरीके से यूज कर सके। ओके, और जो भी यहाँ पर सॉलिड वेस्टेज है उसके लिए भी प्रोसीजर एस्टेब्लिश किया जाएगा। साथ ही साथ में अगर हम बात करें तो जो लिक्विड वेस्टेज है उसको भी क्लीन करने की कोशिश जो है वो सोसाइटी लेवल पर ही की जाएगी। अगर ऐसा एप्लीकेबल होता है तो हम हमारे जो एसडीजी गोल्स है उनको अचीव कर पाएंगे। एसडीजी गोल 6.3 जो है वो एम करता है कि जितना भी वेस्ट वाटर जो है उसको हम हाफ कर देंगे 2030 तक।
उसको प्रपोर्शन को कम करने की कोशिश करेंगे। प्रेजेंट टाइम में जितना हमारे यहाँ पर डेली बेसिस पर वेस्ट वाटर जनरेट होता है उसका 28% ही हम ट्रीट कर पाते हैं। तो अगर ये टारगेट जो है ये एप्लीकेबल हो पाता है तो हम हमारे जो एस डी जी गोल्स हैं उनको अच्छे से अचीव कर पाएंगे। ओके, तो ये आज का हमारा the Hindu newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.